खाली प्लॉट में कूड़ा डालने वाले या सड़कों किनारे कूड़ा डालकर आग लगाने वालों की अब खैर नहीं है। मेरठ नगर निगम ने बड़ा एक्शन लेना शुरू कर दिया है। एनजीटी के नियमों के तहत नगर निगम बड़े एक्शन लेने जा रहा है। सबसे पहले मैं आपको तस्वीर दिखा देता हूं। ये मेरठ शहर के किसी ग्रामीण या देहात के इलाके की तस्वीर नहीं है, बल्कि ये माधवपुरम इलाके की तस्वीर है। और देखिए किस तरीके से यहाँ पर जो सड़क किनारे गोबर है, कूड़ा है, उसके ढेर यहाँ पर लगाए जा रहे हैं और दुर्गंध हो रही है और इसकी वजह से लोगों को तमाम दिक्कत और मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। नगरायुक्त अमित पाल शर्मा के निर्देश पर अब जो टीमें हैं वो गठित कर दी गई हैं और वो लगातार यहां पर जो एक्शन है वो यहां पर लेती हुई नजर आ रही हैं। नगर निगम के दो बड़े अधिकारी हैं, अपर नगर आयुक्त हैं यहां पर प्रमोद कुमार और सहायक नगर आयुक्त हैं ब्रजपाल सिंह। बताया जा रहा है कि धड़ाधड़ बड़े बड़े जो एक्शन है वो लिए जा रहे हैं। पंद्रह ऐसे लोग हैं कि जिन पर आज 25-25 लाख रुपए का जो जुर्माना है वो यहां पर लगाया गया है और ये टीम जो अपनी रिपोर्ट है वो नगर आयुक्त को सौंपेगी। यहां देखिए कि तमाम जो इलाके के लोग हैं वो यहां नगर निगम की टीम से मिलने आ गए हैं। लगातार यहां शिकायतें की जा रही थी कि कूड़ा डल रहा है, कूड़ा नहीं यहां पर डालना बंद किया जा रहा है और उसके बाद जो एक्शन की कार्रवाई है वो यहाँ पर शुरू की गई है। हम बात कर लेते हैं अपर नगर आयुक्त हैं प्रमोद कुमार जी। सर, एक चीज आपसे जानना चाहूंगा कि सुन रहे हैं कि कूड़ा डालने वालों की खैर नहीं है, कूड़ा जलाने वालों की खैर नहीं है, क्या बड़ा एक्शन आज आपकी तरफ से लिया गया है?
देखिए, ये आ, इस पे यहाँ के स्थानीय निवासी लोग आए थे हमारे पास और उन्होंने बताया कि हमारे जहाँ पे हम लोग रहते हैं वहाँ पे एक खाली प्लॉट पड़ा हुआ है जहाँ पे बहुत सारा कूड़ा लोग डालते हैं, प्राइवेट लोग डालते हैं। इन्होंने फोटोग्राफ भी हमको दिखाई। फिर मौके पे मैं यहाँ पे आया और यहाँ पे देखा कि वाकई में प्राइवेट गाड़ियाँ जो हैं कूड़ा डाल रही थी और उनसे जब पूछा गया तो ये बताया कि जो प्लॉट के मालिक हैं वो हमसे बीस-बीस हज़ार रुपये लेते हैं और यहाँ पे कूड़ा डलवाते हैं। और यहाँ पे इन यहाँ स्थानीय निवासियों ने बताया कि यहाँ पे गार्बेज बर्निंग भी बहुत हो रही है जिससे यहाँ का वातावरण दूषित हो गया है। उसी के क्रम में पहले शुरू में हमें ये जानकारी मिली कि इसमें पंद्रह मालिक हैं इस भूखंड के, तो हमने तीन लोगों पे नोटिस जारी की थी पच्चीस-पच्चीस लाख की। उसके बाद दोबारा हमने जब बाकी और जो बारह नाम थे वो भी हमने इसमें सम्मिलित करते हुए उन पे भी पच्चीस-पच्चीस लाख का जुर्माना लगा दिया है। लगभग ये छः हेक्टेयर की ज़मीन है और इसमें इस यहाँ पे इस तरह से गार्बेज बर्निंग होने से स्थानीय जो हमारा जो पर्यावरण है वो दूषित हो रहा है। इसीलिए इस प्रकार से माननीय एजेंट एनजीटी द्वारा भी निर्देशित किया गया कि ऐसे लोगों को चिन्हित करके सख्त कार्रवाई की जाए। उसी क्रम में हम लोगों ने इन पे पर्यावरण क्षति के रूप में पच्चीस-पच्चीस लाख रुपए का जुर्माना अधिरोपित किया है।
कुछ और सोसाइटी उन पर भी लगाया गया,
इसी तरह से जैसे सुशांत सिटी है मेरठ बाईपास पे, वहाँ पे भी ये देखा जा रहा था कि वहाँ पे भी स्थानीय निवासियों द्वारा शिकायत की जा रही थी कि ये लोग जो है अपने सोसाइटी का कूड़ा जो है सड़क के बाहर डालते थे अपने गेट के बगल में, और वहाँ पे भी निरंतर आग लगाई जाती थी। मैंने खुद जाके देखा और ये पाया कि वहाँ वाकई में वहाँ पे भी गार्बेज बर्निंग हो रही है, इसलिए वहाँ पे भी उनको जो है पाँच लाख रुपए जुर्माना उन पर अधिरोपित किया गया है।
उन पर लगाया गया है। सहायक नगर आयुक्त हैं ब्रजपाल सिंह, उनसे बात कर लेते हैं। सर, ये जुर्माना तो लगा दिया गया, वसूली की क्या पूरी प्रक्रिया अपनाई जाएगी, कितने दिन का वक्त दिया गया है?
अभी जुर्माने का नोटिस दिया गया है।
इसके बाद जब समय होगा तो इनको डिमांड नोटिस दिया जाएगा और डिमांड नोटिस देने के बाद भी अगर ये पैसा जमा नहीं करेंगे तो जिस ज़मीन के क्रम में ये जुर्माना लगाया गया है जहां गार्बेज बर्निंग हो रही है, उसी ज़मीन को कुर्क करके लैंड रेवेन्यू की भांति इनसे ये वसूल किया जाएगा।
अच्छा, कुर्की की कार्रवाई भी हम लोग,
बिल्कुल होगी अगर पैसा जमा नहीं करेंगे तो।
अच्छा, कुर्की भी कार्रवाई यहाँ पर की जाएगी, यानी बड़ा एक्शन नगर निगम के अधिकारियों ने लिया है। कुछ और लोग यहाँ स्थानीय लोग हैं, उनसे बात कर लेते हैं। बहुत मुश्किल है, बड़ी दुर्गंध, कैसे रह पा रहे हैं आप?
नमस्कार साहब, हमारी इस गड्ढे के बिल्कुल सामने हमारी एक रेजिडेंशियल कॉलोनी है द्वारिकापुरी के नाम से, जिसमें लगभग डेढ़ सौ परिवार रहते हैं और रोज़ शाम को यहाँ पे आग लगा दी जाती है। मेडिकल वेस्ट आप देखेंगे तो मेडिकल वेस्ट, मृत पशु और सारे आसपास के सभी क्षेत्र का कूड़ा यहाँ पे लाके प्राइवेट जो कूड़ा डालने वाले हैं वो डंप कर रहे हैं और प्लॉट वाले जो है उनसे पैसे लेते हैं कूड़ा यहाँ डलवाने के, जिससे उनके इस भूखंड का भराव हो सके। पहले यहाँ से मिट्टी निकाल के बेच दी गई, अब इसे भराव करवाने के लिए यहाँ पे कूड़ा ला के डाला जा रहा है आसपास के एरिया से, जिससे हम सभी लोगों का जी, जीना दूभर हो गया है। रोज़ यहाँ पे इतना कूड़ा पड़ा होता है, हम रिक्वेस्ट करते हैं नगर निगम से, गाड़ी आती है वो उतार देती है, फिर दोबारा से कूड़ा रोज़ रात को यहाँ पे आग लगा दी जाती है। हमारा जीना।
बाबूजी, बाबूजी आपसे जानना चाह रहा हूँ कि बहुत मुश्किल में रहने, कैसे रह पा रहे हैं? तो खड़ा होना मुश्किल है,
मान्यवर मैं माफ़ी चाहूँगा। यहाँ पर बहुत परेशानी है, आग लगाते हैं, हमसे बर्दाश्त नहीं हो पाते, हम बुजुर्ग आदमी हैं।
बुजुर्ग आदमी है, आप कैसे रह रहे हैं सर? देख रहे हैं बहुत बुरी स्थिति है।
मैं प्रवीण कुमार गर्ग, द्वारिकापुरी निवासी, यहाँ पर रह रहा हूँ डेढ़ साल से। यहाँ से जब भी देखता हूँ यहाँ इतनी बुरी दुर्गंध आती है। यहाँ आने वाला हमारा जो मेहमान होता, रिश्तेदार होता, वो ये कहता है कि आप यहाँ कैसे रह रहे हैं, ये द्वारिकापुरी नहीं, ये नरकपुरी है, नरकपुरी। हम उनको क्या जवाब दें? हम नगर निगम ने एक्शन लिया है।
अब लग रहा है नगर निगम ने एक्शन लिया है,
हमारे जो हैं ये अपर नगर आयुक्त साहब हमारी कंप्लेंट पर, हमारे मौके वारदात पर यहाँ पर आए, उन्होंने इसकी जांच की, जांच करने पर उन्होंने एक्शन लिया।
एक्शन लिया। तो देखिए यही बात होती है, योगी के अफसर हैं, जब शिकायत हो और शिकायत के बाद तुरंत अधिकारी मौके पर पहुंचकर उसका निस्तारण करें, शायद इसी तरह की उम्मीद सरकार से की जा रही है और उस उम्मीद को पूरा करते हुए नगर निगम के अधिकारी नजर आ रहे हैं। पंद्रह लोगों पर जिस तरीके से 25-25 लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया है, मेरठ नगर निगम का ये बड़ा एक्शन है। लेकिन देखने वाली बात ये होगी कि क्या ये एक्शन आगे भी जारी रहेगा और जो लोग सड़कों किनारे कूड़ा फेंक रहे हैं, प्लॉट में कूड़ा फेंक कर आग लगा रहे हैं, क्या उनके खिलाफ भी नगर निगम ये बड़े एक्शन लेगा? ये देखने वाली बात होगी। लेकिन इतना जरूर है कि नगर निगम के इस बड़े एक्शन से सड़कों पर कूड़ा डालने वालों की नींद जरूर उड़ गई है। वीडियो जर्नलिस्ट सत्येंद्र सिंह के साथ सनुज शर्मा, ABP Ganga, Meerut.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।